जैश्री राधे, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम, पुझेश्री रुक्मनी बाईजी का जीवन चरित्र व्रिंदावन में बनखंडी महादेव के पास श्री गोरांग महाप्रभू का एक छोटा सा मंदिर है जो पीसी मा की साधना स्थली रही है, अन्यों के लिए गोरांग महाप्रभू चाहे जो रहे हूँ परन्तु पीसी मा के लिए वे एक लाले शिशु थे और वासल्ले भाव की साक्षत प्रतिमा, पीसी मा उनका अत्यधिक लाड़ चाव किया करती थी एक दिन बाई उसी मंदिर में श्री गोरांग महाप्रभू का दर्शन करने के लिए पहुँच गई, पहुचते ही वहाँ तो इस्तिती दूसरी हो गई, प्रणाम करते ही भावाविष्ट होकर मूर्तिवत बैट गई, बाई को देह की सुदबूद नहीं रही, मंदिर की ब बाई बंगला भाषा में बोलने लगी, इस बोलन तथा अन्य चेश्टाओं को देख कर, बाई के साथ जाने वाली बहनों ने यह अनुमान लगा लिया कि श्री चैतन्यमाप्रभू का भावावेश हो गया है, वह बहन भागी भागी भावी जी को श्री सदन से बुलाने च चड़ गई है, अतह माथे पर जल डालना चाहिए, एक बहन श्री गोरांग महाप्रभू के मंदिर से, श्री गोरांग मंदिर से चर्णामरत लाई और भूली, इसे पिलादो पिलाते ही चैतन्य लाब होगा, चैतन्य लाब का आश्वसन देने वाली बहन समझ ही नहीं प्रभू की भावविष्ट स्थती में बाई पीसी मा के लाड़ प्यार का वर्णन सहज जीती से बंगला भाशा में कर रही थी, इसी समय भावी जी मंदिर में आगी, भावी जी को देखकर बाई इतनी आहलादित हो गई कि ना जाने कितने दिनों के बिछड़े हुए, आत और घंटी बजने लगी, घंटी बसते ही बाई प्राकरत धरातल पर आ गई और अब भावी जी से चैतन ने, भावविष्ट बाई नहीं, भावी जी की चिर संगनी बाई ही बात कर रही थी, उपस्तित बंगाली माताओं को यह देखकर बड़ा आश्चर्य हो रहा था, कि एक छड़ में वह भाववेश कहां तिरोहित हो गया, उनके आश्चर्य की पहली, पहली को सुलजाना भी नहीं था, परन्तु उस पहली के कुंजी भावी जी जानती थी कि मंदिर में घंटी बसते ही बाई के कलेवर में, व्यक्त श्री चैतन ने महाप्रभू ततकाल अंतर होने लगे, सामाने स्थिती होते ही भावी जी बाई को साथ लेकर श्री सदन आ गई, यहाँ पर यह बतलाना अवश्चक है कि इसके बाद जब भी तीन-चैर बार बार बाई उस श्री गोरांग मंदिर में गई, हर बार बे श्री चैतन महाप्रभू के भाव से दिव्य और उनकी वह दिव्य भाव में इस्तिती सभी को विस्मे और आहलात प्रदान करती थी, बाई जब जब बिंदावन रहती थी तब तब बरसाने जाया करती थी और अनेक बार ऐसा हुआ भी कि बरसाने के यातरत तीन-चैर बार हो जाया करती थी, बिंदावन से बर बाई श्री धम बरसाना गई, बरसाना जाने पर बाई का रंग ढंग सर्वता बदल जाया करता था, नव विवाहिता किशोरी का जीवन ससुराल में गम भीरता और मर्यादा से अधिक अव गुंठित रहता है, किन्तु उसी का आचार विवार अपने पीहर में सहज रूप से उनमुक्त और सुचंद रहता है, भावों का और चेश्टाओं का ऐसा ही चड़ा उतार बरसाने की सीमा में प्रवेश करते ही बाई के व्यवहार में परिलक्षित होने लगता था, बाई बरसाना आकर उनमुक्त रूप से हास विलास करती रहती थी, मानो पीहर में आ गई ह बरसाना पहुँचकर बाई भावी जी को साथ लेकर उपर श्री जी का दर्शन करने के लिए गई श्री बरसाने गाउं में लाडली जी का मंदिर एक छोटी सी पहाड़ी के उपर इस सित है और लगबग डेड़ सो उची उची सीडियों को चड़ करके ही दर्शनार्थी वहाँ पहुच पाते हैं उची सीडियों पर चड़ना स्वस्थ व्यक्ति को भी ठका देता है और वरध या दुरबल या रूगन को तो पालकी में बैठ कर जाना पड़ता है बाई श्रंगार आरती के समय मंदिर में आई थी बाई कुछ देर के लिए श्री जी के प्रांगण में बैठ गई और ब्रजवासी महिलाओं से पद सुनती रही क्या ही सईयोग की बात है कि ये सभी महिलाएं प्राय बाई की सम्वेस्का हुआ करती थी पद सुनाने वाली इन महिलाओं से बाई को ठोली करने में ना हिचक्ती और ना संकूष था पद सुनते सुनते और हसी विनोत करते करते मध्यान हुआया तभी मंदिर में राजभूग हो गया राजभूग के बाद आरती करके पट लगा दिया गया इसके बाद मंदिर में ही बाई भाबी जी आदी सभी ने प्रशाद पाया फिर मंदिर को परणाम करके पाहड़ी से उतर कर सभी विश्राम करने के लिए नीचे आगे साएकाल पुन है उपर मंदिर जाने के लिए तयार होकर बाई भाबी जी से बूली भाबी जी चलिए लाडली के पास चलते हैं भाबी जी ने कहा बाई मैं तो दोबारा चड़कर उपर मंदिर में नहीं जा सकूँगी जा तू दर्शन कर आ मैं तो पहले से ही बहुत ठकी हुई हूँ बाई ने जिद करके भाबी जी को भी साथ ले लिया और उपर मंदिर में आ गई वे रातरी शेयन तक मंदिर में ही बैठी रही वहां ब्रजवासिनी महिलाएं आती और बाई उनसे इस प्रकार घुल मिलकर के बाते करती मानों वे अपनी से अपनी हो सच मुछ यही लगता था कि वे सब बाई को अत्यथिक प्यार करती हो देखने सुनने वाले यही समझते कि बाई अपने पारिवारिक जनों के मद्धे बैठकर खुले मन से बाते कर रही है मंदिर में श्री जी के शेयन हो जाने के बाद बाई भाबी जी आदी सभी नीचे आ गई रात्री में सोती समय बाई ने भाबी जी से पूछा आपके पाउं में दर्द हो रहा है तो तेल लगवा लीजिए भाबी जी ने कहा बाई जो जो बहने अपने साथ आई है वे सभी तो ठक गई है मेरे पाउं में तेल कौन लगाएगा बाई सोचने लगी कि भाबी जी के पाउं में तेल मालिश हो जाना जरूरी है मालिश से पाउं का दर्द ठीक हो जाएगा तब ही मैं कल भाबी जी के साथ घुम सकूंगी यदि पाउं में पीड़ा रही तो भाबी जी का घुमना हो ही नहीं पाएगा बाई ने चट हसते हुए भाबी जी आपके पाउं में तेल तो मैं ही लगा दूँगी इस प्यार भरी प्रस्ताव ने भाबी जी के हिर्दे के तारों को छेड़ दिया देह दर्द से पस्त थी परन्तु भाबी जी का रूम रूम सिने से सिहर उठा भाबी जी को यह स्विकार था ही नहीं कि बाई से मैं अपनी शारिरिक सेवा करवाँ श्री भाई जी ने दिव्वे धरोहर बाई के रूप में सौपी थी उसकी वे मन ही मन वंदना किया करती थी प्रसंग को टालने के लिए पुलकित मुकलित अध्रों से विकलित विगलित स्वरों में भाबी जी ने धीरे से कहा भाई तेरे प्यार से दर्द अपने आप ठीक हो जाएगा भाई के लिए भाबी जी की पीड़ा अंदेखी करना ऐसेहनिय हो उठा उन्होंने मन ही मन निश्चे कर लिया कि मालिश की कोई विवस्ता कर देनी चाहिए विवस्ता का ढंग क्या होगा भाई ने सोच लिया था परन्तु उस विवस्ता की रीती का रंच मातर भी आहट न देते हुए भाई ने भाबी जी से कहा भाबी जी मैं अभी तेल लगाने वाली को बुलवा देती हूं उससे आप अच्छी तरह तेल लगवा लीजिएगा रात के लगबख साड़े दस बच चुके थे बरसाना स्वेम में एक छोटा सा गाउं है सभी इस समय अपने अपने घरों में खापी करके आराम कर रहे हैं जगे जगे खोजने पर भी कोई तेल लगाने के लिए मिल ही नहीं सकती निराशा भरी स्वर में भाबी जी ने बाई से कहा रात्री के साड़े दस बच चुके हैं इस समय तेल लगाने वाली कहा मिलेगी भाबी जी के कतन के उत्तर में बाई रह समय हसी हसकर चुप हो गई और नहाने धोने के लिए चली गई मंदिर में दो बार जाने के लिए जो दो बार चड़ना और दो बार उतरना हुआ उससे अत्यधिक थकी भाबी जी मन मार कर बिस्तर पर चुप चाप लेट गई आधा घंटा ही बीता होगा कि दो किशोरियां आई उनके हाथ में तेल की शीशी थी नक्षिक ब्रजवासी वेश था भाबी जी ने इतना ही देखा कि उन गोरी गोरी किशोरियों ने घागरा पहन रखा है और सिर पर चुन्डरी डाल रखी है वे दोनों किशोरियां उस कमरे के दुआर पर आई जहां भाबी जी लेटी हुई थी कमरे के दुआर पर आकर दोनों में से एक किशोरी ने मधुर स्वर में कहा कोई तेल लगवाएगी क्या उस किशोरी के प्रशन को सुनकर भाबी जी के मन में चिंतन की दो धाराएं चल पड़ी पहली बाई के लिए और दूसरी किशोरी के लिए किशोरी के मुख से तेल लगाने की बात सुनकर भाभी जी बड़े रीजे रीजे मन से बाई को याद करती हुई मन ही मन कहने लगी कि बाई की प्रेम परवर्षता पर रोम रोम बलिहार है वे अपने मन की बात को पूरी करने के लिए आकाश के तारे भी जमीन पर ला सकती है उसे रात को भी चैन नहीं मिला और ना जाने कहां से तेल लगाने वाली को बुला लाई बाई की भेजी हुई ये दोनों किशोरियां ही आकर मुझसे तेल लगाने के लिए पूछ रही है दूसरी धारा इन किशोरियों के प्रती थी वे साधान स्थर की बालिकाएं क्या इतना मिठा बोल सकती है और क्या इतना शील उनके पूछने में हो सकता है उस प्रशन की बोलन ऐसी थी कि जिसके शब्द में शील और मिठास भरी हुई थी उस बोलन की मधूरता में मन से डूबी हुई और शरीर में थकी हुई भाबी जी ने कहा भीतर आ जाओ वे दोनों किशोरियों चमचम करती अंदर आ गई एक तो अंदर आते ही बैठ गई और दूसरी तेल लगाने लगी तेल लगवाते समय भाबी जी ने उससे पूछा तुम्हारा घर कहा है किशोरी ने कहा मैं यहीं पास में रहती हूँ भाबी जी ने पूछा तुम्हारे घर में कौन कौन है किशोरी जी ने कहा मैया बाबा बहन भाईया सभी है भाबी जी ने कहा तुम्हारी शादी हो गई इस प्रशनक से वह किशोरी शर्मा गई लज्जा के मारे अधर खुल नहीं पाए यह सुनते ही उसकी सलज आँखे कुछ जुकसी गई वह चुपचाप तेल मालिश करती रही उसके मौन ने स्वते ही प्रशनका उत्तर दे दिया तेल मालिश होने से दस मिनट के अंदर ही भाबी जी को नेंद आ गई किशोरीया कब चली गई भाबी जी भी नहीं जान सकी सईयोग से तेल लगवाते समय भाबी जी के कमरे में अन्य कोई भी बहन नहीं थी इसलिए उन तेल लगाने वाले किशोरीयों को किसी ने भी नहीं देखा प्राते काल उठकर भाबी जी ने बाई भाबी जी ने कहा बाई रात में जो चोरीया तेल लगाने के लिए आई थी उन्होंने इतनी बढ़िया मालिश की कि मुझे तो शिगर ही नीदा गए और अब मेरे पाउं का दर्द बिल्कुल ठीक है भाबी जी की बात सुनकर वहीं रहसे भरी हसी हसते वे भूली भाबी जी आज भी उन्ही छोरीयों से तेल लगवा लीजीगा भाबी जी ने कहा मैं जब तक बरसाना हूँ तू उन्ही को तेल लगाने के लिए कह दे भाई ने कहा भाबी जी उन्हें जो बुला कर लाया था उसी से कह दीजिए कि रोज बुलवा देगा भाबी जी आश्चर्य से बाई को देखती ही बोले उनको तो तुमने ही बुलवाया होगा बाई को तो रहसे उदगाटन करना था नहीं अता है उन्होंने उन किशोरीयों को बुलाने के लिए मैंने तो किसी से भी नहीं कहा उन्होंने कहा कि मैंने नहीं कहा अब तो सबसे पूस्तास होने लगी घर में किसी ने भी उनकी शोरियों का आते जाते नहीं देखा तेल लगाने वाली भी रात्री के दस ग्यारा बजे आई थी यह बात ही सबको अश्चर्य में डाल रही थी आसपास में जिन जिन के घर थे वहाँ पर पूस्ताच की गई पर सभी अन्भिग्य थे अंत में यह बात बाई को बतलाई गई सब कुछ जानते हुए भी अंजान बनकर बाई ने अश्चर्य में तरीके से भाबी जी से पूछा भाबी जी वे किशोरियां कैसी थी भाबी जी बूली बाई वे तो एकदम 13-14 वर्ष के आयू पर उन्तु गोरी गागरा पहने चमचम करती चल रही थी मेरे विचार से वे अभी नव विवाहिता ही थी बाई ने पूछा भाबी जी उनके विवाहित होने की जानकारी आपको कैसे मिली भाबी जी ने कहा मैंने उनसे पूछा तो वे सर्मा गई बरसाने में तो छोटी आयू में ही छोरियों का विवाह कर दिया जाता है भाबी जी बड़े भोले पन से सारी बातें बता रही थी भोली भाली उनकी भोली भाली बातें सुनकर बाई खिल खिला कर हस्ती भोली भाबी जी आप लाडली के पीहर आई है ना कहीं लाडली ने आपके आतित्य हे तो तेल मालिश करने के लिए तो उनको नहीं भेज दिया था बाई की बात सुनकर सबका ध्यान उस रहसे की ओर गया और अब सभी को विश्वास होने लगा वास्ता में लाडली जी नहीं अपनी किनी सहचरियों को इस रूप में भेजा होगा भाबी जी तो लाडली के प्यार की स्मृती मातर से गदगद हो रही थी जैश्री राधे